कि नमश्कार कानूनी बात बताने वाले मेरे यूटूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है कि आज का विशे जो है वह है मैं अलग साइब कि क्रिमिनल ओफरेंस में हम अगर देखा जाए तो कि पारे में हर वार सुनते आती कि अब जमा नगीया सामने आ जाता है कि कि अरूपी पुलिस ने गिरिप तर कर दिया है को अंदर डाल तर दिया है और कि सब देजिक के रिष्टेदार उसको छुड़वाने के लिए उसकी जमानत करने के लिए यहां से वहां भाग रहे पुलिस से लेके कोट टक भाग रहे और यह सब सामने आते समय हैं यह जमानत क्या होती है यह देखना बहुत एहम होता है तो जमानत बहुन क्या है तो एक लिखित वादा है अपरादी या एक व्यक्ति के द्वारा हस्ता च्छिरित किया हुआ आधालत के सामने निया पूलिस अधिकारी के सामने लिखित सुरूप में देता है कि बाई हर जो मैंने अपने जो जमानत के लिए जो राशी तैखिए वह राशी की में बॉक्टान कर रहा हूं और आधालत में या पूली स्टेशन में आप जब बुलेंगे तब मैं उपस्ति प्रक्रिया जिसके द्वारा एक नयायदिश यानि मैंडिस्टेट जमानत करता है जिसके बाद कईदी को अंदर डालने की जुरोतने वह अदालत में आने के लिए उसको अउदी दिया जाता है उपस्तिती सुनिष्चित होती है और अगर वह नहीं आता है तो उसकी जूद जमानत है जमानत राशी जट कर जाती है अगर वरंड वरंड गियूर्ट जमानत है और जमानत बॉन्ड देते समय एक दोतीन चीज बहुत एहम होती है अब कौन सी बात इहम होती है यह हम देखेंगे पहली बात कभी भी अगर जमानत की बारे में सुचना हो तो यह देखना पॉत एहम होता है यानि बेलेबल ओपेंस है या नॉन बेलेबल ओपेंस है जहां बेलेबल ओपेंस है यानि जमानत पातर गुना है वहां पुलिस अफिसर अपने पुलिस टेशन में उसकी जमानत राशी लेके उसको रिहा कर सकते हैं अचब जमानत पहतर कुना नहीं है नॉन मेलेबल ओफradeं से वहां पुली स्र्सडीकार इक अपने अधिकार विस्को छुडवा नहीं सकते हैं और मैज़ेश्टरेट वह तैकर जो उसके सामने प्गरी पूलिक प्रॉसेटोडर को पोलीस बताता है कि भाय इसको अंदर रखने की जरूर प्लीस की क्या घुम्न में बाखी है वह अगर ळार रहे है तो सपास में बहुत कठी आहीं नहीं यहां से भी है तकी जरूरत नहीं अंदर रखने कि हम तो आने वाले तो जब वह मैजिस्ट्रेट करता है देखे कि बाई क्या गुना है इसके गंबीरता कितनी है उसके आरूपी का पूरूपीटी का क्या है और उसका पुलिस से सहयोग कितना है और जाच के लिए सचमुच उसकी जरूरत है क्या अंदर रखने लिए और यह तैय करके एक जमानत की राशी तैय करके मैं रुष्टेट जमानत दे देते हैं जमानत देने के बाद जमानत की राशी बताने के बाद वो गीराफ़ार अरोभी यानि अपरादी को वो जमानत की राशी देनी परते हैं कि अब हम बोलते कि बॉण्डांई वो रिश्टेदार भि तो रश्चितार और राशी के अनुसार रष्टेदार को भी समय मोरत मिन आना पड़ता है रशनकार के साथ हाधारकाश के सब्सक्राइब आएगा अगर नहीं आएगा तो मैं भी जिम्मेदर हुए और जमानत राशिक के इक्विलन उसकी जिम्मेदर हो कि बीस अजार का बॉंड है सब्सक्राइब चला जाएगा अगर नहीं आता है तो इतना उसमें याद रखना है पर सच माना जाएं तो एक अधिकार है विदा कोट की अनुमक्ति पोलीस जामानत नहीं दे सकती अगर वह जमिन पात्र गुणा है इतना दिमाग में रखे अलग-अलग तोर पर यहनि मोटे टोर देखा जाए तो जमानत की तीन क्रेणिया होती एक जामिन cesal अपरणो में जमानत इहां मैंने पहले बता दिया कि पोलिस स्टेशन में पोलीस आधिकारी भी जमानत दे सकता है दूसरा गईर जमानत कि नीट गईर जमानत डी अपरादों के मामले में जमानत वो खास करके न्यायल यह डंडा दिकरी के सामने होता है फिर अग्रिम जनामत जहां उसको ऐसा लगता है अभी कुछ हुआ नहीं है अग्रिम जमानत जो होती है जो उसको लगता है कि मुझे गिरवतारोनी के आशंका है और ऐसे आशंका जब होती है तब वो कोट के सामने आ जाता है कि मुझे इसा महिसूत हो रहा है कि मेरे उपर कोई तो गुना दाखिल करने की जान गुज के दाखिल करने जा रहा है और मुझे भिरवतार नहीं होना है कि मैं कभी चाहिए जब चाहिए मैं पोलीस स्टेशन में या कोट में आजे ली दूंगा अब ऐसे मामले में कोट उसकी परसनेली देखके क्या है उसकी व्यवार क्या है सब्सक्राइब तो भाग जाने की लगता नहीं बहुत चाहिए तो ऐसे समय में उसको अग्रीम जमानत दी जाते हैं अब अग्रीम जमानत देते समय जो न्यायल है वो भी पूचताच करते पोली स्टेशन में कि सब्सक्राइब उसके उपर कोई अपराद गुना दाखिल हुआ है कि नहीं हुआ है अगर नहीं हुआ है तो जो खारीज करते समय एक रियाद देती है कि भाई 72 आर्स की हम आपको एक आउदी दे देंगे जहां आप क्या होगा आपको जमानत दाखिल करने के लिए एक अउदी विलेगा 72 आर्स आपके उपर अगर गुना दाखिल होता है तो बहतर घंटा आपको अउदी दिये जाएगा तब तक के लिए आपको अंदर नहीं डाला जाए तो इसे अलग-अलग विशे में दिखा जाए तो जमानत कभी भी हम कर सकते जमानत कब करना चाहीं कभी कर सकते अधीकारी के हिरासत में जब जो गिरप्टार हूआ अदमी है उसने जब चाहें हो अर्जी कर सकते कि मुझे अब र१यात चाहिए को मैं जमानत के लिए मैं अजी कर रहा है अरजी करना जरुवत है अब जब संड़े मि दौस्ट्ट्टी के दिन ना कर जमानत हो जह नहीं होती है तो संड़े हो यह कोर्पट का भी कोREE कोट रहता है कोर्पट और के सामने ऐसे मामले में आजातें एंपोर्टन उतनी है उसको जमानत संट contributors को जमानत देना नि Sunday JUL俗 इसलिए नहीं यह भी सच नहींрал और बार घुम रहें और उसको रिया कर दिया उसके उपर आरोब जो लगे-वे एह खारी जोगना है मिल जाती है कि या ना रखे जोटे मूटे अगर आप पराद हो तो जमानतुम लिए जाती है कि आप दिमाग में रखे जमानत के लिए मैंने पहले जैसे बोला पात्र गुना नहीं है तब उसको क्रिमिनल जो लायर अपॉइंट करके उसके तरफ से वह कोट में अगर चला जाता है तो जमानत मिलने की चांसे बढ़ जाता है यह हक है क्या तो हक है अगर जामिन पात्र गुना है जो सेक्षन लगा हुआ है तो उसका हक है इसलिए हर्दम अगर किसी के उपर पुलिस स्टेशन में इंडियन पिनल कोड सेक्षन लगाए है तो भैसा पहले देखे वो क्या है वो स्टेशन बेलेबले के नॉन बेलेबले जमानत पात्र है क्या पात्र है अगर जमानत पात्र है तो कभी भी आप जमानत के लिए पूलिस स्टेशन में पूछ सकते कि मुझे जमानत पर रिहा होना है अगर जमानत पात्र नहीं है तो अलग सा विशे अब ऐसा होता है कि उसका एक हक है अगर नब्वे दिन में वह जामनी पात्र गुना जो है वह अंदर आदमी बैठा है सेड़ पे बैठा है चार्शी दिन ही फाइल किये नब्वे दिन तक तो उसको हग बनता है जामानत के लिए उसको भी हग बनता है और यह होए क्योंकि पुलिस अब भोल नहीं सकती नब्वे दिन के बाद कि हमको उसकी जरूत है हमको पुलिस की अपास करनी है अलग अलग विशे में जानकाई लेने वाई सब नब्वे दिन होगे आप क्या करें नब्वे दिन में तो वह जमानत के लिए वह में लिखिए जिसमें इंडन पिनल कोड सेक्शन के अनुसार सब ऑफेसे जो गुना है वह जामिन पात रहे जामिन पात रहे उसके बारे में मैं लिखे हुए कि कभी भी आप जाख सकते उसमें और ऐसे अलग अलग से विशे आपके समने में लाते रहता हूं आपको ओम अझाल आ canvas करने के लिए मत बुल इन्षटा को फॉलो करने के लिए मत बुले कॉमें greed कॉमेंट डाले के को अग little सा वीशे दिमाक में वो डालिए और ऐसा ही अगला आच्छा वीडियो आने तक यहां रुखेंगे और इन्तजार करेंगे अगला वीडियो का तब तक के लिए धन्यवाद शुक्रिया जए